नमस्कार, आज हमारे साथ है शकील सैफी जी और उनसे सीधा पूछते हैं Maharashtra को लेकर सवाल। अगर Maharashtra को लेकर बात की जाए, जो एनआईए एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रही है, जिसमें अब परमबीर सिंह ने जो नाम लिया है वो अनिल देशमुख, Maharashtra के गृह मंत्री का ले दिया है नाम, जिसमें एनसीपी सीधा सीधा पल्ला झाड़ते हुए दिख रही है। और विपक्ष की अगर बात की जाए और साथ ही साथ आम जनता की, तो सबने अनिल देशमुख के इस्तीफे की मांग तेज कर दी है। साथ ही साथ राष्ट्रपति शासन की बात भी बहुत ज़्यादा Maharashtra में उठ रही है।
देखिए, मैं कहना चाहता हूं कि उद्धव ठाकरे जी भले ही अपना पल्ला झाड़ें या शरद पवार जी अपना पल्ला झाड़ें या Congress अपना पल्ला झाड़े, क्योंकि तीनों की मिलाकर के सरकार है। और सबसे पहले तो अनिल देशमुख का इस्तीफ़ा होना चाहिए, इस्तीफ़ा ज़रूर लेना चाहिए उनसे और उन्हें खुद ही नैतिकता के आधार पर इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और रही सौ करोड़ की बात, जिस समय वो पद पर थे तो उन्होंने ये जो रचना रची थी माननीय मुकेश अंबानी जी के निवास स्थान पर जो गाड़ी रख करके ये करवाया गया था, ये सिर्फ मैं पहले भी अपने Pyara Hindustan के नाम से खुलासा कर चुका हूँ चैनल पे। इन्होंने मतलब जो है सिर्फ वो पैसे उगाही के लिए मुकेश मुकेश अंबानी को डराने के लिए ये सब कुछ घटनाक्रम किया था कि उनको डरा करके और पैसे इकट्ठे किए जाएंगे और सरकार पैसे की, अगर बॉम्बे से सौ करोड़ रुपया आ सकता है तो पूरे Maharashtra से कितना करोड़ रुपया आएगा, इसका मैं पूछना चाहता हूँ कि Maharashtra के अलावा कितना करोड़ रुपया आएगा, आप ये सोचिए।
अगर बात की जाए, जो बोल रहे हैं एमवीए सरकार का अब दूसरा नाम Maharashtra से ही आया है महावसूली अगाड़े, तो वसूली का काम करने वाले, रक्षक होने के बाद भक्षक वाला करने वाले काम करने के बारे में क्या कहेंगे? और पल्ला झाड़ने की बात अलग है, लेकिन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में
जी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आ, पल्ला झाड़ने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि देश की जनता देख रही है। और मैं तो आदरणीय देश के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जी से अपील करना चाहता हूं कि Maharashtra में जो है राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए, तुरंत राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए और वहां पर दोबारा चुनाव कराए जाने चाहिए।
सर, जो आप बोल रहे हैं कि मांग तेज होती दिख रही है, विपक्ष में एनआईए बार बार बड़े बड़े खुलासे कर रही है, परमबीर सिंह का लेटर भी मिला है जिसमें उसने साफ ही साफ शरद पवार के साथ साथ उद्धव ठाकरे का भी नाम ले दिया है, तो इतना क्यों घबराए हुए हैं? और अगर शरद पवार एक तरफ अगर कहते हैं कि हम एक्शन लेंगे कल बहुत तगड़ा वाला, आप हमारे एक्शन देखेंगे, तो वो खुद क्यों नहीं अनिल देशमुख को डायरेक्ट निकाल सकते? वो उस पर एनसीपी पर जिम्मा क्यों डाल रहे हैं कि एनसीपी देखे उसको क्या करना है?
काला मुंह कर करके उनका और बिठा करके उनको गधे पर उनका मुंह काला कर करके उनको जो है ना निकाल देना चाहिए, चाहे वो किसी भी पार्टी के नेताओं में ये बोल रहा हूँ। इतनी शर्मनाक बात एक होम मिनिस्टर कि Maharashtra में किसी भी तरह मतलब सौ करोड़ रुपए इकट्ठा करके दिए जाएं, मैं इसका विरोध करता हूं। Republican Party of India Athawale अल्पसंख्यक विभाग इसकी घोर निंदा करती है और इसके खिलाफ अगर उन्होंने 24 घंटे के अंदर अंदर रिजाइन नहीं दिया तो आरपीआई माननीय रामदास अठावले जी के नेतृत्व में हम जगह जगह धरने और प्रदर्शन करेंगे और पूरी अगाड़ी सरकार का पुतला जलाएंगे।
नारायण राणे बात करते हैं, साथ ही साथ राज ठाकरे ने भी बोल दिया है आप बयान देकर कि सचिन वाजे उद्धव ठाकरे के खास बंदे हैं। इसके बाद अगर अनिल देशमुख अपनी जगह पर बने रहेंगे होम मिनिस्टर के तौर पर, तो उसके बाद जांच तो निष्पक्ष रूप से हो ही नहीं पाएगी ना। वहीं दूसरी जगह बात कर रहे हैं कि नहीं नहीं हम तो विपक्ष, मतलब हम तो बहुत निष्पक्ष जांच कर रहे हैं।
तो सबसे पहले तो उद्धव ठाकरे जी को भी और अनिल देशमुख जी को अपना रिज़ाइन देना चाहिए और रिज़ाइन देने के बाद इसकी जांच सीबीआई से करानी चाहिए, क्योंकि Maharashtra सरकार इस जांच को बदल सकती है। मुझे आशंका है, मुझे शक है कि इस जांच पर मतलब स्पष्टीकरण नहीं हो सकता, इतने सीबीआई को जांच नहीं दी जाए और ये सीबीआई को जांच देनी चाहिए। और माननीय मैं राष्ट्रपति, देश के राष्ट्रपति से अपील करता हूं कि Maharashtra में राष्ट्रपति शासन लगाया जाए और इन कमाई पूत सांसद मंत्रियों की, जो Maharashtra के शिवसेना के कमाई पूत हैं, इन पर प्रतिबंध लगाना चाहिए और देश की जनता और Maharashtra की जनता को खुला सांस लेने की आज़ादी दी जानी चाहिए।
सर, अगर एक बात की जाए कि नेताओं पे जनता जो विश्वास दिखाती है वो दिखाती है कि वो उनके सेवक है, वो प्रधान सेवक है, मतलब वो उनकी सेवा करने के लिए आए हैं, ठीक है, ना कि सिर्फ लूटने और कचोटने के लिए जनता को। जो एक नेता होकर वसूली का काम कर रहे हैं, इसको आप किस प्रकार देखते हैं? कि खुद नेता है तो आप जान सकते हैं कि जब जनता को ही लूटने का काम करेंगे तो वो किस पर विश्वास करेंगे।
देखिए, नेता और एक चोर में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता मुझे। आज की डेट में अनिल देशमुख जी ने जो ये काम करके दिखाया है, मुझे तो लगता है कि ये चोरों के सरदार तो नहीं है। Maharashtra से ये जो 100 करोड़, ये 200 करोड़ रुपए की उगाही करना चाह रहे हैं, खाली बॉम्बे बॉम्बे से इन्होंने 100 करोड़ रुपए उगाया है, तो कहीं अंडरवर्ल्ड को सपोर्ट तो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि होम मिनिस्टर हैं, पुलिस इनकी पावर में है, हो सकता है ये अंडरवर्ल्ड से भी पैसा इकट्ठा कर रहे हो, तो इनकी सीबीआई जांच होनी चाहिए। मैं आदरणीय देश के प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी से अपील करता हूं कि अनिल देशमुख की और Maharashtra गवर्नमेंट की और अनिल वाजे की जांच होनी चाहिए, सीबीआई जांच होनी चाहिए। मुझे आशंका है सचिन वाजे को ये मरवा ना दें और सचिन वाजे की सुरक्षा भी बढ़ाई जानी चाहिए।
सर, सचिन वाजे की आप बोल रहे हो, सचिन वाजे के जो हाला कमान थे बोल सकते हैं परमबीर सिंह, अब उन्होंने भी राज एक के बाद एक उगलना चालू कर दिया है। तो अगर बात की जाए, अभी ये तो बोल सकते हैं एक प्यादे थे, एक मोहरे थे, इनका जो हुकूमत कर रहा है वो कौन है और इसके पीछे कौन होगा? क्योंकि संजय राउत बहुत घबराते हुए दिख रहे हैं, एक तरफ वो एनएआई पर ही सवाल उठाते हैं कि अरे निष्पक्ष तौर पर जांच नहीं हो रही है, साथ ही साथ उन्होंने ये भी बयान दिया कि उरी अटैक में और पठानकोट हमले के बाद क्या कर रही थी जांच एजेंसी।
देखिए, ये तो सब खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे संजय राउत जी, आप जांच करने देंगे नहीं और मुझे तो ये भी आशंका है कि आप लोग सचिन वाजे को मरवा ना दें। तो सबसे पहले मैं केंद्र सरकार से माननीय श्री amit shah जी से अपील करूंगा कि उससे पहले ये मरवा ना दें उसको, सचिन वाजे को, आप उसकी सुरक्षा व्यवस्था कराई जाए और इस केस को सीबीआई के हवाले सौंप दिया जाए। और उनके आका उद्धव ठाकरे जी हैं, इसमें कोई सरेआम नहीं है, सारी पब्लिक सारी जनता जानती है कि उद्धव ठाकरे उनके आका हैं और अनिल, अनिल देशमुख जी के भी आका उद्धव ठाकरे जी हैं। तो इस नाते उद्धव ठाकरे जी को भी अपना इस्तीफा देना चाहिए और इंसानियत के नाते इस्तीफा दे देना चाहिए, नहीं तो राष्ट्रपति जी को वहाँ पे Maharashtra में अपना जो है प्रशासन, राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए।
सूझबूझ की बात की जाए, जब सीएम को जो बोल सकते हैं Maharashtra स्टेट पूरा संभालने वाली है, उनको जब खबर ही नहीं स्कॉर्पियो कैसे आता है, मृत्यु कैसे होती है, सुसाइड केस बहुत होते हैं, उनसे हेल्थ मिनिस्ट्री भी नहीं संभल रही, तो कर क्या रहे उद्धव ठाकरे?
देखिए,
सर वो तो खुद ही बहुत उतावले हो रहे थे कि अगर मैं नहीं बनूंगा तो उन्होंने जिसके साथ भाजपा के साथ लड़े थे फटाफट गठबंधन तोड़ के तो चले गए।
हाँ, गठबंधन तोड़ के वो फटाफट मुख्यमंत्री बनने के लिए चले गए। अब उन्हें जो मुख्यमंत्री बना दिया, लेकिन उनको एक्सपीरियंस तो किसी चीज़ का है नहीं, तो एक्सपीरियंस नहीं है तो ये Maharashtra का नाश कर रहे हैं, शासन नाश कर रहे हैं और Maharashtra को इन्होंने सौ साल पीछे कर दिया। मेरे ख्याल से तो राष्ट्रपति जी को और गवर्नर रूल लगा देना चाहिए फिलहाल के लिए, अभी गवर्नर रूल लगा देना चाहिए, उसके बाद में राष्ट्रपति शासन करके Maharashtra में चुनाव कराया जाना चाहिए।
सबसे बड़ा एक और सवाल, आपने बोला उद्धव ठाकरे खुद कर रहे हैं, उद्धव ठाकरे रेजिग्नेशन नहीं देते, वो कहते हैं हमें पता नहीं था, पल्ला झाड़ते हुए दिख रहे हैं। अगर ये ब्लेम गेम जो सबसे बोलते हैं डर्टी Politics का ब्लेम गेम सबसे होता है, शिवसेना ठीकरा फोड़ती दिख रही है एनसीपी पर, एनसीपी शिव ठीकरा फोड़ती दिख रही है शिवसेना पर, उसके दोनों ही अपने पल्ला झाड़ते हुए दिख रहे हैं, तो उसके बाद असल जिम्मेदार कौन है? और अगर इतने में से दोनों ही दोनों एक दूसरे पर ब्लेम गेम कर रहे हैं तो ये दो गठबंधन क्यों नहीं तोड़ देते हैं?
देखिए, तो Congress को सबसे पहले जो वो कहते थे हम धर्मनिरपेक्ष पार्टी है, Congress के इतने बड़े खुलासा होने के बाद में sonia gandhi जी को तुरंत इस्तीफा ले, ले लेना चाहिए था और अपनी सरकार से रिजाइन लेना चाहिए था कि अब मैं अपना समर्थन वापस लेती हूँ। और सोनिया जी ने भी ये कदम नहीं उठाया, शरद पवार जी ने भी ये कदम नहीं उठाया। इनकी सबकी मिली मिली भगत है और मिली भगत के जरिए ये Maharashtra की जनता को बेवकूफ़ बना रहे हैं, उनका विश्वास तोड़ रहे हैं, उनके साथ विश्वासघात कर रहे हैं। मैं चाहता हूं कि वहां पर अभी राज्यपाल शासन लगाया जाए, राज्यपाल शासन के बाद वहां पर राष्ट्रपति शासन लगा के वहां की सरकार को बर्खास्त किया जाए।
आपने Maharashtra की बात तो बहुत की, अब इसमें जो बोल सकते हैं अनिल देशमुख, एक और सवाल बात है, फडणवीस जी ये भी बात करते हैं कि सचिन वाजे, साथ साथ राज ठाकरे भी बोलते हैं कि सचिन वाजे जो हैं वो सीधा उद्धव ठाकरे के बंदे हैं, उद्धव ठाकरे जो सब चला रहे हैं वो सब चला रहे हैं। साथ ही साथ संजय राउत पहले बहुत ही बौखला रहे थे जांच पर, उन्होंने ईमानदार कहा, फिर उन्होंने माफी भी मांगी, फिर उन्होंने एनएआई पे प्रश्न उठा दिए। तो उसके बाद अगर साठ गांठ देखी जाए तो Maharashtra का हाल क्या है? अगर बहुत सीधे सीधे शब्दों में देखा जाए Maharashtra का कितना बुरा हाल हो चुका है और ये कितनी ज्यादा छवि धूमिल करने वाला है पुलिस की, क्योंकि रक्षा की भक्षक बनते हुए दिख रहे हैं।
देखिए, रक्षक तो मतलब जो मुख्यमंत्री एक देश का, एक सरकार का सूबेदार होता है, अगर उसमें होम मिनिस्टर ने मांगा है और होम मिनिस्टर भी उनका आदमी है और सचिन वाजे भी उनके आदमी है, ये तो किसी से छुपा हुआ नहीं है, तो सारी मीडिया ने उसको चैलेंज कर दिया है और बता भी दिया है, तो इनको खुद ही रिजाइन देना चाहिए। और इन्होंने Maharashtra को सौ साल पीछे धकेल दिया है। इससे पहले सुशांत केस हो, सुशांत हत्याकांड हो और बहुत से हत्याकांड है, तो मैं चाहता हूँ कि रिजाइन दिया जाए और राष्ट्रपति शासन लगाया जाए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो अगर बात की जाए, महाविकास अघाड़ी नाम था एमवीए सरकार का, लेकिन अब ये महाविनाशक सरकार हो गई है, महावसूली है। ये तो आगे आगे जो खुलासे हो रहे हैं एक के बाद उससे ही साफ हो गया है कि कौन कौन क्या मिली भगत चल रही है। इसके बाद जो शरद पवार बोलते दिख रहे हैं कि बहुत बड़े बड़े फैसले लेंगे, कल बहुत ज़्यादा दिक्कत है, तो देखते हैं अनिल देशमुख इस्तीफा लेते हैं और अनिल देशमुख से जब एनआईए पूछताछ करती है तो और किस किस के राज खुलकर सामने आते हैं और कब होता है राष्ट्रपति शासन लागू। मैं फिर लौटूंगी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के साथ, तब तक बने रहे हमारे चैनल के साथ।